हेलो चैंपियंस दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि CBSE BOARD के एग्जाम में political science जैसे सब्जेक्ट में toppers ऐसा क्या लिख करके आते हैं कि उनको पूरे 80 ऑन 80 यानी फुल मार्क्स मिल जाते हैं political science जैसे सब्जेक्ट में, जबकि एक एवरेज स्टूडेंट को केवल आउट ऑफ 80 50 टू 60 मार्क्स ही मिल पाते हैं। तो क्या इसका कारण यह है कि जो एवरेज स्टूडेंट है वो पढ़ाई नहीं करते हैं या वो आंसर्स को लर्न नहीं करते हैं? वो पढ़ाई भी करते हैं, आंसर्स को लर्न भी करते हैं, लेकिन कहां वो चूक जाते हैं? वो यहां पे चूकते हैं क्योंकि वो आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस या तो बिल्कुल भी नहीं करते हैं या तो एनफ राइटिंग, आंसर राइटिंग की एनफ प्रैक्टिस नहीं करते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग CBSE BOARD के topper, CBSE BOARD के 2022, CBSE BOARD के 2022 के political science के topper के आंसर शीट की एनालिसिस करेंगे और सीखने की कोशिश करेंगे कि toppers को फुल मार्क्स कैसे मिल जाते हैं। और इसके साथ ही साथ मैं आप लोगों से CBSE BOARD में आंसर शीट्स, CBSE BOARD में बोर्ड के आंसर शीट्स कैसे चेक, चेक करी जाती हैं, इसके कुछ सीक्रेट्स भी आपसे शेयर करूंगा। तो आइए इसी के साथ शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम लोग आते हैं इस स्लाइड पे। ये तो आप लोगों ने देखा ही होगा कि ये देखिए, CBSE BOARD ने अपना 2023 एंड 24, बेसिकली CBSE BOARD के 2024 के बोर्ड के लिए यानी क्वेश्चन पेपर का क्या लेआउट होगा उसको ऑलरेडी इशू किया हुआ है। दोस्तों, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग केवल 4 मार्कर और 6 मार्कर आंसर्स को कैसे लिखते हैं topper की तरह उसको सीखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि देखिए 2 मार्कर्स तो आप लोग कर ही लेते हो, नंबर आप लोगों के ज़्यादा कटते हैं 4 मार्कर और 6 मार्कर में। और आप लोग जानते हैं, आप यहां देख सकते हैं, देखें यहां पे जो 4 मार्कर्स होते हैं उनमें आपको 100 टू 120 वर्ड्स लिखना होता है। वर्ड लिमिट को फॉलो करना बहुत ही जरूरी होता है। एंड दूसरा हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं वो 6 मार्कर है, और 6 मार्कर को आपको 170 एंड 180 वर्ड्स में लिखना होता है। तो सबसे पहली ट्रिक यही हो गई कि follow the word limit. Word limit से ना तो ज्यादा लिखना है ना तो कम लिखना है, 5-10 वर्ड्स कम या ज्यादा हो सकता है। चलिए now will move to the next slide. अब हम देखते हैं कि ये देखिए, सबसे पहले आप यहां पे ध्यान दीजिए, ये देखिए जैसे कि हम लोगों ने वीडियो की शुरुआत में डिस्कस किया था कि toppers आंसर कैसे लिखते हैं। सबसे पहले देखिए ये topper के आंसर शीट है। देखिए सबसे पहले आपको ये मार्जिन 1 सेंटीमीटर लेफ्ट में और 1 सेंटीमीटर राइट में छोड़ना चाहिए। देखिए इस पर्टिकुलर उस पर्टिकुलर, अ, topper ने यहाँ पे लाइन नहीं खींची, लेकिन अगर देखिए यहाँ पे लाइन अगर आप खींच देते हैं तो it looks nice and good. तो answer sheet जो आपको CBSE बोर्ड की मिलेगी, लेफ्ट में आप 1 सेंटीमीटर और राइट में आप 1 सेंटीमीटर का जगह जरूर छोड़ें। इसका रीजन है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये CBSE बोर्ड की कॉपी कैसे चेक होती है, उसकी जो सीक्रेट है उसी में ये आपको दिखेगा। मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा उसका सीक्रेट, ये रहा उसका, उसका रीजन है। देखिए, कोई अगर दोस्तों अगर आप point number seven, point number seven को अगर हम पढ़ें, चलो मैं आपको पहले बता देता हूँ फिर पढ़ के दिखा दूंगा। बेसिकली मान लीजिए CBSE बोर्ड के कभी-कभी 6 मार्कर जो क्वेश्चन होते हैं उसमें इंटरनल चॉइस होती है। 6 मार्कर क्वेश्चन में इंटरनल चॉइस होती है। ये देखिए जो 6 मार्कर क्वेश्चन होता है, ये देखिए अपना ये लिखा हुआ है, there is an internal choice in 6 marker question, right. 6 marker question में इंटरनल चॉइस होती है और इसके साथ ही साथ जो 6 मार्कर क्वेश्चन होता है उसमें कभी-कभी क्या होता है, दो पार्ट्स आते हैं। फॉर एग्जांपल इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है, what is globalization, discuss it, causes of the globalization in detail. तो what is globalization 1 मार्क का हो जाएगा या 2 मार्क का हो जाएगा, and what are the causes of globalization ये 4 मार्क्स का या 5 मार्क्स का हो जाएगा। तो अगर किसी क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन में दो पार्ट हुए, तो जैसे व्हाट इज ग्लोबलाइजेशन मान लीजिए वो वन मार्क, 1 मार्क का क्वेश्चन है, तो जो जिस क्वेश्चन में दो, दो पार्ट्स हैं, तो व्हाट इज ग्लोबलाइजेशन का पहले आ-, आंसर में अगर आपका सही है तो 1 मार्क यहाँ लिखेंगे। CBSE बोर्ड के इवेल्युएटर बोलते हैं, जो लोग CBSE बोर्ड की कॉपी चेक करते हैं उनको, उनके लिए सीबीएसई इवेल्युएटर वर्ड का इस्तेमाल करता है, राइट। तो जो ग्लोबलाइजेशन का डेफिनेशन है उसके लिए 1 मार्क यहाँ लिखेंगे और जो ग्लो-, ग्लोबलाइजेशन के कॉजेज है उसके लिए 5 मार्क्स यहाँ लिखेंगे। फिर इनकी टोटलिंग करके फिर लेफ्ट हैंड साइड में लिखा जाता है कि भैया आपको आउट ऑफ 6 5 मिले हैं या 4 मिले हैं, डिपेंडिंग ऑन आंसर की क्वालिटी पे। आइए एक बार पढ़ के देखते हैं ये चीज जो मैं आपको बता रहा हूं। देखिए यहाँ पे, if a question has parts please award marks on the right hand side for each part, जैसे कि मैंने लिखा था, right. Marks awarded for different parts of the question should then be totaled up and written in the left hand side. तो इस रीजन से मैं आप लोगों को बोल रहा हूं कि CBSE बोर्ड की जो answer sheet होगी लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में 1 सेंटीमीटर की जगह आप छोड़िए। उसका एक रीजन और भी है, आगे डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा, इसके अलावा अगर आप एक और CBSE बोर्ड के कॉपी जो चेक करी जाती है उसका सीक्रेट है वो रहा ये। ये देखिए CBSE बोर्ड पता है आप लोगों के लिए काफ़ी लीनियंट होता है और वो चाहता है कि हर बच्चा अच्छा परफॉर्म करे, लेकिन आंसर राइटिंग तो आपको ही करनी होगी ना। अब देखिए कितना CBSE बोर्ड आप लोगों का फेवर करता है। देखिए लिखा हुआ है, if a student has attended an extra question, for example मैं आपको समझाता हूं, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सिक्स मार्कर जो क्वेश्चन होगा आप लोगों का उसमें इंटरनल चॉइस मिलेगी। इंटरनल चॉइस में मान लीजिए जैसे सिक्स मार्कर कौन सा होता है हमारा क्वेश्चन 27, 28, 29 एंड 30, फोर सिक्स मार्कर्स मिलेंगे आपको, जिनका आंसर आपको 170 टू 180 वर्ड्स में लिखना है, राइट। तो अगर मान लीजिए आपने क्वेश्चन नंबर 27 में ए और बी दिया है और आपने दोनों कर दिया, तो अगर मान लीजिए 27 के ए में आपको 5 मिक्स मार्क्स मिल रहे हैं और 27 बी में आपको 6 मार्क्स मिल रहे हैं, तो 27 ए यानी जिसमें 5 मार्क्स मिल रहे हैं वो वाला एग्जामिनर काउंट नहीं करेंगे, जिसमें ज्यादा मार्क्स मिल रहा है उसको काउंट करेंगे। देखिए ये लिखा हुआ है, if a student has attempted an extra question, right, answer of the questions deserving more marks should be retained and the other answer scored out with a note extra question लिखना। यानी आपको जिस क्वेश्चन में ज्यादा मार्क्स मिल रहे हैं उसका इवेल्युएशन किया जाएगा वाइल टोटलिंग अप, राइट। तो हुई ना कमाल की बात। चलिए आगे मूव करते हैं। और एक चीज और इसी में आप लोगों से शेयर करना चाह रहा था कि जैसे हम मतलब लोगों ने एक भ्रम फैला रखा है CBSE बोर्ड में आप कुछ भी लिख करके चले जाइए, वो केवल देखते हैं कितना बड़ा आंसर। ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। आप गलत बिल्कुल मत लिखिए क्योंकि वो चीज़ पकड़ी जाएगी। और क्योंकि इसका एक रीज़न बताता हूँ, जो CBSE बोर्ड में इवेल्युएटर्स होते हैं, यानी जो बोर्ड में आप लोगों की कॉपी चेक करते हैं, हर फाइव कॉपी चेकर के ऊपर एक हेड एग्जामिनर होता है। आप खुद पढ़ लीजिए, the head examiner must go through the first five answer books evaluated by each evaluator on the first day, right. तो ये जो भी आप लोगों की कॉपी चेक करते हैं उनके हर फाइव इवेल्युएटर के ऊपर हर फाइव कॉपी चेकर का एक टीम लीडर होता है जिसे हेड एग्जामिनर बोलते हैं। तो कुछ भी लिख के मत चले जाइए, वो गलत मिसकंसेप्शन लोगों ने फैला रखा है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं कि और हम लोग क्या सीखने वाले हैं। चलिए अब हम लोग आते हैं मुद्दे पे। अब देखिए जैसा कि क्वेश्चन पहले हम लोगों ने फोर मार्कर क्वेश्चन लिया है, अब क्वेश्चन रहा हमारा ये, explain the steps taken by China to develop its economy, और ये फोर मार्क्स का है। दोस्तों आप लोग जानते हैं जो फोर मार्कर क्वेश्चन होगा उसके आंसर राइटिंग हमें 100 टू 120 वर्ड्स में लिखना होता है। अब आप कहोगे सर आंसर राइटिंग करते समय हम वर्ड्स कैसे गिनेंगे? आपको वर्ड्स नहीं गिनना है। अगर आप 1 centimetre left and 1 centimetre right में अगर आप मार्जिन छोड़ेंगे तो आपका जो आंसर शीट है इसमें मिनिमम सिक्स मैक्सिमम एट वर्ड्स ही आते हैं, यानी 15 लाइंस अगर आप लिखेंगे तो 120 वर्ड्स अपने आप कंप्लीट हो जाएगा। एक बार चाहो तो वर्ड्स को आप काउंट कर सकते हो। ये देखिए one two three four five six seven eight, minimum six आता है, मैक्सिमम एट आता है। इससे ज़्यादा आप लोग लिखना मत, नहीं बहुत हौच पौच हो जाएगा, है ना। और जैसा कि मैंने बोला था ये CBSE बोर्ड के 2022 के topper की answer sheet है, वो आप लोगों को क्लियरली दिख ही रहा होगा। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन जैसा हम लोगों ने पढ़ा वो डिस्कस करते हैं इसको, राइट। क्वेश्चन है explain the the steps taken by China to develop its economy. दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं अपने political science की बुक में आप लोगों ने पढ़ रखा है कि चाइना ने 1972 में अपना पॉलिटिकल और इकोनॉमिक आइसोलेशन एंड किया और यूएस से अपने रिलेशंस स्टार्ट किए। और 1973, 1973 में जो चाइनीज प्रीमियर झाओ, झाओ एनलाई थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने फोर मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम को लॉन्च किया था। ये फोर मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम क्या थे आपको तो पता ही होगा। अच्छा, सबसे पहले आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है explain the steps taken by China to develop its economy, ये आपके political science के किस चैप्टर से है, बुक वन के किस चैप्टर से है, इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। और फिर जैसे मैंने बोला कि झाओ एनलाई ने फोर मॉडर्नाइजेशन, अ, लॉन्च किया था, जिसमें क्या क्या था, एग्रीकल्चर था, इंडस्ट्री था, मिलिट्री था और साइंस एंड टेक्नोलॉजी था, राइट। उसके बाद क्या हुआ, 1978 में, 1978 में भी बहुत महत्वपूर्ण चीजें, अ, लागू की गई थी, इकोनॉमी को, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लॉन्च करे गए थे, राइट। और उसके बाद आइए देखते हैं कि आंसर कैसे लिखा गया हो, कैसे लिखना चाहिए। सबसे पहले जो, जो मैंने आप लोगों से बोला था कि मार्जिन आपको बनाना है, है ना, मार्जिन बनाना, जैसे, जैसे क्वेश्चन नंबर जो होगा उसको आप यहां मेंशन करेंगे, है ना। अब देखिए इस क्वेश्चन में हम देखेंगे स्टेप्स टेकन बाय चाइना। और दोस्तों एक चीज आप लोग जानते ही हो कि चाइना में, चाइना में 1982 में सबसे पहले एग्रीकल्चर का प्राइवेटाइजेशन किया गया और उसके बाद 1998 में इंडस्ट्री का भी प्राइवेटाइजेशन किया गया। आइए पढ़ के देखते हैं कि आंसर कैसे लिखा जाता है। देखिए सबसे पहले देखिए हेडिंग जब आप लिखते हैं तो उसे आप हाईलाइट जरूर करिए, राइट, हेडिंग लिख करके हाईलाइट जरूर करिए। अब देखिए लिखा है China introduced open door policy in 1978 under the leadership of Deng Xiaoping, ये एक्स है, Deng Xiaoping. Under this privatization of privatization of agriculture occurred in 1982. It led to the increase in agriculture productivity and rise in personal savings, right? तो इस तरीके से जो आप है उसको लिखते हैं। और एक चीज और बोलना चाह रहा था, यहाँ पे जैसे इन्होंने हेडिंग, अ, ये एरो बनाया है, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप एरो ना बनाएं, आप यहाँ पे वन लिख सकते हैं, आप यहाँ पे पॉइंट नंबर वन लिख सकते हैं, यहाँ पे फिर आप पॉइंट नंबर टू लिख सकते हैं, है ना।
इस तरीके से। अब देखिए दूसरा, दूसरी हेडिंग क्या है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन। आप लोग जानते हैं कि चाइना में स्पेशल इकोनॉमिक जोन बना, बनाया गया था ताकि फॉरेन इन्वेस्टर्स ज़्यादा से ज़्यादा आएँ और चाइना को उसका बहुत बेनिफिट भी हुआ, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसका तीसरा हेडिंग क्या है। इसकी तीसरी हेडिंग में जैसे कि, अ, हम लोगों ने पहले ही डिस्कस किया था, फोर मॉडर्नाइजेशंस, झाओ एनलाई ने फोर मॉडर्नाइजेशंस किया था, जो कि agriculture, industry, military and science and technology का। और इंश्योर करिए कि आपका जो फोर मार्कर है आप उसे 120 वर्ड से ज़्यादा मत लिखिए, क्योंकि इससे ज़्यादा लिखेंगे तो दूसरे आंसर्स के लिए आपके लिए टाइम कम पड़ जाएगा। Now will discuss question six marker question discuss करेंगे और देखते हैं सिक्स मार्कर क्वेश्चन क्या है। सिक्स मार्कर क्वेश्चन हमारा यह है, डिस्कस द पॉलिटिकल इंपैक्ट। ध्यान दीजिए, बहुत ही आप लोगों का फेवरेट चैप्टर है, इससे क्वेश्चन खूब आता है। और इस क्वेश्चन की खासियत यह है कि ये क्वेश्चन सिक्स मार्कर में भी आ जाता है और वे क्वेश्चन फोर मार्कर में भी आया है। मैंने देखा कई साल का क्वेश्चन पेपर उठा के देखा, आप लोग भी अगर ध्यान से देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को उठा करके तो फोर मार्कर में भी आ जाता है, सिक्स मार्कर में भी आ जाता है। अगर फोर मार्कर में आता है तो क्या करेंगे, हेडिंग्स आपको सारी देनी है, आप कट डाउन कहाँ करेंगे, इलेबोरेशन पार्ट पे करेंगे। और अगर सिक्स मार्कर में आ जाता है तो सारी हेडिंग देने के साथ साथ इलेबोरेशन अच्छे से करेंगे और इंश्योर करेंगे कि आंसर जो है 170 या 180 वर्ड्स में लिखा जाए। और जैसे मैंने बोला एक लाइन में मिनिमम सिक्स मैक्सिमम एट वर्ड्स लिखना है, न इससे कम लिखना है न इससे ज़्यादा लिखना है। ये सिक्स मार्कर क्वेश्चन है जिसका आंसर हमें 170 टू 180 वर्ड्स में लिखना है। अब आइए देखते हैं। तो दोस्तों आप लोग जानते हो कि, अ, जो ग्लोबलाइजेशन का पॉलिटिकल इंपैक्ट है, there are three main political impacts आप लोगों ने एनसीईआरटी में पढ़ा हुआ है। आइए देखते हैं क्या क्या है। तो देखिए toppers ने आंसर को लिखा कैसे, इसको देखते हैं। पहले हम आंसर को शुरुआत कैसे की गई है देखिए प्लीज। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि विदड्रॉल ऑफ स्टेट कंट्रोल। लोगों का यह कहना है कि जो स्टेट्स हैं उनकी पावर कम हो गई है ग्लोबलाइजेशन की वजह से। आइए देखते हैं कैसे। All over the world the old welfare state is paving way for minimalist state which, which perform certain core, which perform certain core, हाँ आइए देखते हैं, which performs certain core functions such as maintenance of law and order, security of its citizen. अब देखिए जो पहला पॉइंट है, पहला पॉइंट में देखिए ये जो एरो इन्होंने बनाया है, आप एरो मत बनाइए, यहाँ पे आप पॉइंट नंबर वन लिख सकते हैं, आप पॉइंट नंबर टू, पॉइंट नंबर थ्री, इस तरीके से आप लिख, लेकिन इस तरीके से नहीं लिखना है। एक सेकेंड, एक सेकेंड, देखिए वन तो ऑलरेडी, देखिए यहाँ पे पीछे चल के देखते हैं, पीछे चल के देखते हैं, वन तो ऑलरेडी देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे इन्होंने ऑलरेडी यहाँ पे वन लिखा हुआ है, राइट। अब इसके पॉइंट्स लिख रहे हैं तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, एक सेकंड बता रहा हूँ। उसके बाद देखिए अब आपको जैसे यहाँ पे टू लिखा हुआ है, ये टू, तो अब आपको इस सब पॉइंट्स में आपको ये वन लिखना है इस तरीके से रोमन में।
राइट, थ्री, इस तरीके से, है ना, क्योंकि ये पैराग्राफ आप लोगों ने जब एनसीईआरटी पढ़ी होगी देखा होगा कि ये पैराग्राफ बहुत ज़्यादा बड़ा है। आइए पढ़ के देखते हैं और क्या क्या है। However it withdraws from its certain care function such as welfare, education, health care etcetera, which, which many believe that ये इसमें बेसिकली, आ, डेवलपिंग कंट्री में जो पुअर पॉपुलेशन होता है उसका नुकसान होता है, राइट। तो इस तरीके से आपने देखा कि जो बहुत बड़ी हेडिंग हो उसको हम पॉइंट्स में बना के लिखते हैं। अब देखिए जैसे दूसरा, दूसरा हेडिंग क्या है, न्यूट्रल चेंजेस, ये हमारी दूसरी हेडिंग है और इसमें हम देखते हैं कि इसका एले-, इसका एलेबोरेशन भी हमें पॉइंट बना के करना है। आइए देखते हैं, ये रहा देखिए। अब इसमें क्या हुआ कि कुछ लोग कहते हैं कि जो द प्राइमेसी ऑफ स्टेट यानी स्टेट की पावर कम हुई है। आइए देखते हैं, the primacy of state continues to be the unchallenged basis of political community, the old jealous, ये तो एनसीईआरटी की अपनी वही लाइन है, बट इसमें सीखने वाली बात यह है कि आप पूरे पैराग्राफ मतलब हेडिंग डालने के बाद आप पूरा पैराग्राफ मत लिखिए, उसको पॉइंट्स में ब्रेक कर दीजिए। जो कि वो टू था तो टू के बाद आप इसे पहला पॉइंट वहां पे हो गया टू का, तो ये सेकेंड हो गया और ये थर्ड हो गया रोमन में, है ना। इस तरीके से आप कर सकते हैं। चलिए अगला हम लोग देखते हैं positive role of state. Basically positive role, basically आप लोग जानते हैं कि ग्लोबलाइजेशन के केवल तीन ही पॉलिटिकल, अ, कॉन्सिक्वेंस है, तो दो हो गया ऑलरेडी। तीसरा क्या है, तीसरा है positive role of state. Positive role of state में भी देखिए जो पॉइंट्स हैं इसको आपने एरो बना के मत लिखिए, इसको भी जैसे थ्री आपने इसमें लिख दिया, अब रोमन में वन टू लिख दीजिए, वन टू थ्री, इस तरीके से आप लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और क्लियर दिखेगा, राइट। इसमें देखिए दोस्तों, इसमें बेसिकली यही पॉइंट दिया गया है कि अब जो ग्लोबलाइजेशन की टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की वजह से ग्लोबलाइजेशन बढ़ा है और जब टेक्नोलॉजी अवेलेबल होगी तो स्टेट भी उसका यूज़ करेगा तो अपने सिटीजन्स के लिए वेलफेयर प्रोग्राम्स को ज़्यादा अच्छे से कर पाएगा। इसकी डिटेलिंग में यही है, है ना। With this information the state, देखिए क्या लिखा है, many believe that globalization will positively, globalization will positively affect the state in governing their country. More technology will be available at the state's disposal to collect more information about the citizens. And, uh, अब जैसे कि मान लीजिए आज की गवर्नमेंट की बात करिए तो गवर्नमेंट के बारे ढेर सारे ऐसे टूल्स हैं टेक्नोलॉजिकल, uh, एडवांसमेंट की वजह से कि वो अपनी वो क्राइम भी कंट्रोल कर सकती है, राइट, और वेलफेयर प्रोग्राम्स को भी लॉन्च कर सकती है, इसीलिए आधार की भी व्यवस्था की गई है, है ना। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल लगी and please subscribe lets score 100 and like the video. आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।